Hello super learners, how are you all? I hope कि आप सब ठीक ठाक और फाइन हो। हमने Class 9 Science से एक चैप्टर शुरू किया है जिसका नाम है Environmental Management. आज हम इसका देखने जा रहे हैं लेक्चर नंबर 2, जिसपे हम बात करेंगे page number 98 and 99 of your text book. Lecture 1 already cover किया गया है, तो आप उसको डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से देख सकते हो। My name is Shubham Jha, an educator by choice, a memory coach and a creative learner. इस चैनल पे और भी बहुत सारे चैप्टर कवर कर लिए गए हैं और इसको मैंने कंपाइल करके एक वेब पेज पे डाल दिया है, जिसका लिंक आपको यहाँ पे दिख रहा है, कमेंट्स में भी पिन कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। इसके अलावा सारे चैप्टर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आपको कोई भी चैप्टर सीखना होगा तो आप जा सकते हो या फिर आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप लोगों के लिए अलग से एक टेलीग्राम चैनल भी बनाया गया है जहां पे आपको सारे लिंक्स मिल जाएंगे अगर आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करते हो तो। तो एक्सेस करना कोई मुश्किल काम नहीं है, सारा एक्सेस करने लायक मैंने बना दिया है आपके लिए। आज के लेक्चर में हम बात करने वाले हैं अबाउट मेट्रियोलॉजी। अब ये मेट्रियोलॉजी क्या होता है, हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था कि 23 March is observed as World Meteorological Day and आज है टीचर्स डे <laughs> 5 सितंबर। Okay, so 23 March is observed as World Meteorological Day. मगर हमारे बंटू के मन में एक सवाल था कि मेट्रियोलॉजी मतलब क्या होता है। तो मेट्रियोलॉजी क्या होता है? Meteorology is basically a science that studies, it's a science that studies the interrelation between various components of air. जी हाँ, एयर के जो बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं उनके बीच का इंटर रिलेशन पड़ता है। अ, इसके अलावा आपके नेचुरल साइकिल्स को पड़ता है, जैसे आपका वाटर साइकिल हो सकता है, ये एवापोरेशन साइकिल वाला, या फिर आपका nitrogen cycle, oxygen cycle, carbon cycle, ऐसे काफी सारे नेचुरल साइकिल जो होते हैं ना उनकी स्टडीज और उनके बीच का इंटर रिलेशन, या फिर आपका जो जियोलॉजिकल मूवमेंट होता है या फिर क्लाइमेट में जो बदलाव होता है, इन सब की जो स्टडी करता है, इन सब का जो साइंस है जो स्टडी करता है, उसको हम मेट्रियोलॉजी कहते हैं। यहां तक क्लियर है? चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं, मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के बारे में समझते हैं। देखो, most countries in the world have established their meteorological department. Most of the countries जो वर्ल्ड में है उन्होंने अपनी अपनी मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट बना ली है। तो भैया क्या हमारे इंडिया ने भी ऐसा कुछ किया है? तो देखो, these departments have their observatories. इन सारे डिपार्टमेंट का एक ऐसा देखने वाला केंद्र होता है जहां से ये सभी चीजों को देखते हैं। और ये जो ऑब्जर्वेटरीज होते हैं ये इक्विपिड इक्विपाइड होते हैं with modern instrument and technology. इनके पास सारे मॉडर्न इंस्ट्रूमेंट, सैटेलाइट एंड जो भी चीजें रिक्वायरमेंट है, टेलीस्कोप एंड ऑल, ये सारे हैं और इनसे ये वेल इक्विपाइड होते हैं। देखो, आ, इन सारे इक्विपमेंट्स की मदद से और अपने ऑब्जर्वेटरीज की मदद से ये हेल्प करते हैं वेदर फोरकास्ट, फोरकास्टिंग में। जैसे कि आपको सुना ही होगा, आप जब न्यूज चैनल खोलते हो तो डेली सुबह या फिर शाम को, मतलब दो बार बेसिकली आपको जो आज भारी वर्षा की संभावना है मौसम विभाग के हिसाब से, तो वो जो मौसम विभाग है वही है meteorological department. Are you getting it? Which helps in weather forecasting. Weather forecasting में मदद करते हैं, कहाँ पे बारिश होगी, कहाँ पे क्या आएगा, और वो सारे फैक्टर्स को स्टडी करके जो हमने लेक्चर 1 में देखा था। चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं। Which helps in weather forecasting. अब देखो, दो चीजें होती हैं, पहला होता है इजी, कभी-कभी वेदर फोरकास्टिंग बहुत ही आसान होता है। कौन से जगह के लिए? For places where climate change are slow. अब जहां पे बहुत आराम आराम से क्लाइमेट बदलता है वहां पे वेदर फोरकास्टिंग बहुत आसान है, मतलब मौसम विभाग का बताना बहुत ईजी है क्योंकि यहाँ पे बहुत अचानक से नहीं बदलता। लेकिन बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होता है उन रीजन के लिए बताने के लिए जहां पे यार अभी बारिश है, अचानक से धूप, धूप है, ठंडी, बर्फ, जहां पे रैपिड चेंजेस होता है ना वहां पे बताना काफी मुश्किल होता है। तो आई होप कि आपको ये दोनों पॉइंट समझ आ गया होगा। Let's move further. With the help of meteorological studies like lightning, जो लाइटनिंग होती है हमारे आसपास, बिजली कड़कती है, या फिर क्लाउड्स, आसमान में जो बादल है, ठीक है, या फिर आप बोलो रेनफॉल, रेनफॉल या फिर स्ट्रॉम्स, ठीक है, या फिर ये जो होता है ना, ये सारी जो फैक्टर्स हमने बताया, lightning, rainfall, storm, clouds, wind, तो इन सारी चीजों की मदद से weather forecast are made which are useful. इन सबसे वेदर फोरकास्ट किया जाता है, मौसम विभाग कुछ बताता है, इंफॉर्मेशन बताता है वातावरण के बारे में या फिर बोलो वेदर के बारे में, जो कॉमन पीपल के लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होता है। आप छतरी लेके निकलोगे बेसिकली, रेनकोट लेके निकलोगे, या फिर आप थोड़ा संभल जाते हो इन चीजों को जब आपको पता चल जाता है टीवी से। तो इसके अलावा ये फार्मर्स के लिए भी बहुत यूजफुल होता है। फार्मर्स इसके अकॉर्डिंगली अपने क्रॉप को प्लान कर सकते हैं, बहुत ज्यादा डैमेज से बचाया जा सकता है। इसके अलावा ये फिशरीज इंडस्ट्री में भी काम आता है। मान लो कि समुद्र में तूफान आने वाला है तो ऑफकोर्स मछुआरे अब मछली मारने नहीं जाएंगे, फिशरी करने नहीं जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होने वाला है तो they can go and do, तो ये हेल्पफुल होता है बेसिकली। इसके अलावा एविएशन सर्विस की प्लेन जहां से उड़ता है वगैरह, ये जो सर्विस होती है ना प्लेन वाली, इसको एविएशन सर्विस बोलते हैं, आसमान, ठीक है, एविएशन। तो इसमें भी हेल्प होता है बेसिकली, क्योंकि देखो प्लेन अगर ज्यादा मतलब मौसम खराब रहेगा तो थोड़ा डिले कर दिया जाता है या फिर उसको लैंड नहीं कराया जाता है, नहीं तो गड़बड़ हो सकता है, राइट। सो एविएशन सर्विस के लिए भी ये मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का जो इंफॉर्मेशन होता है वो बहुत ज्यादा जरूरी होता है। इसके अलावा वाटर ट्रांसपोर्ट, क्योंकि इनके लिए भी बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ये सारे हमने देखा मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट क्या होता है, मेट्रोलॉजी क्या होता है, और बेसिकली हमने मेट्रोलॉजी का डेफिनेशन समझा, फिर हमने उसके यूजेस पढ़े कि मतलब क्या फायदे हो सकते हैं इस डिपार्टमेंट से। अब हम बात करते हैं आईएमडी के बारे में। आईएमडी क्या है? Indian meteorological department. Indian meteorological department. Indian meteorological department was founded by British in 1857 at Shimla. Shimla में ये फाउंड किया गया था by British in 1857। Head office इसका पुणे में है। मैं सवाल पूछूंगा तो याद रखो, हेड ऑफिस इसका पुणे में है। इसके अलावा इसके बहुत सारे रीजनल ऑफिसेस हैं, जैसे कि मुंबई में इसके कुछ रीजनल ऑफिसेस हैं, कोलकाता में इसके रीजनल ऑफिसेस हैं, चेन्नई में इसके रीजनल ऑफिसेस हैं, नागपुर में है, एंड हाँ हमारा जो कैपिटल है इंडिया का दिल्ली, वहां पे भी इसके रीजनल ऑफिसेस हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो मैंने आपको बता दिया about IMD founded by British in Shimla, और इसका हेड ऑफिस पुणे में है और रीजनल ऑफिसेस हर जगह पे ऑलमोस्ट। चलिए, इन दिस इंस्टीट्यूट, इस इंस्टीट्यूट में research goes on continuously for prediction about climate related, climate related कुछ चीजों से लेकर प्रेडिक्शन यहाँ पे कंटिन्यूअसली चलता रहता है।
लेट्स सी क्या क्या चीजें है, जैसे कि सिस्मोलॉजी। अब आपको ये फोटो देख करके, ये वीडियो देख करके आपको समझ में आ गया होगा कि सिस्मोलॉजी मतलब शायद भूकंप के बारे में पढ़ाई है। Yes, study of earthquake is called as seismology. तो आईएमडी जो है हमारा, आईएमडी मतलब इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, ये इस चीज के बारे में बताता है। इसके अलावा prediction regarding rainfall by satellite, satellite की मदद से बताता है कि कब ज्यादा बारिश होगी, कम कब कम बारिश कब होगी। तो आपको पता चल जाता है ना कि बहुत ज्यादा 3 दिन लगातार बहुत बारिश होने वाली है, या फिर बारिश आज इस महीने लेट होगा। तो ये सब आपको कैसे पता चलता है? आईएमडी के कारण। आईएमडी क्या था? इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। चलिए आगे बढ़ते हैं। एयर पॉल्यूशन के बारे में भी ये इंफॉर्मेशन दे सकता है। Maps are prepared every day, हर रोज मैप बनाया जाता है। Indicate the daily prediction about weather, हर रोज बनाया जाता है डेली प्रिडिक्शन अबाउट मतलब कि, अ, वेदर कैसे बदलेगा वगैरह के बारे में। Which are prepared and publish twice in every day to in 24 hours, मतलब कि हर रोज बनाया जाता है और 2 बार बनाया जाता है 24 घंटे के अंदर, जो वेदर के प्रिडिक्शंस के बारे में बताता है। क्लियर? हर रोज 2 बार बनाया जाता है, हर रोज मतलब 24 घंटे में। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये क्लियर हो गया। अब देखो, the Indian Meteorological Department provides information, important information to other department like aviation, shipping, agriculture etcetera. ये ऑलरेडी हमने देख लिया था कि एविएशन में हेल्प होता है आईएमडी का इंफॉर्मेशन, शिपिंग में हेल्प होता है, फार्मिंग में हेल्प होता है, मतलब एग्रीकल्चर वाले डिपार्टमेंट में। इसके अलावा prediction regarding climate, calamities, calamities like dust storm, sand storm, तो ये डस्ट स्टॉर्म या फिर जो सैंड स्टॉर्म है, इनके बारे में जो प्रिडिक्शंस होता है कि इसके आने की संभावना है, ये भी हमारा आईएमडी देता है। हैवी रेनफॉल, सुनामी, इन चीजों के बारे में भी हमारा आईएमडी ही बताता है, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। तो आपको समझ में आ गया, ओवरऑल ये मौसम विभाग के बारे में है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। फॉर दिस पर्पज, इन सब चीजों को करने के लिए हमारे आईएमडी ने क्या किया है? For this purpose India has launch several satellites equipped, equipped with high class technology. तो इंडिया ने बहुत सारे सैटेलाइट लॉन्च किए स्पेस में, जो ये सारे इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने में मदद करते हैं। मूविंग फर्दर, एक और टॉपिक है, ये लास्ट टॉपिक है आज के लेक्चर का, monsoon model and climate prediction. Student एक बात और कि आज मैं लेक्चर में थोड़ा ज्यादा ध्यान नहीं दे पा रहा हूँ because there is so much hell hell distraction, <laughs> मतलब पूरी बिल्डिंग में डिस्ट्रैक्शन है, मान के चलो, ऊपर में कोई ठोक रहा है, नीचे कोई ग्राइंड कर रहा है, तो like I am not able to focus. But अगर मैं नहीं डालूंगा तो आप लोग कैसे पढ़ोगे? तो मैं पढ़ा तो वही रहा हूँ, बट I am like मेरे आपको तो शायद जा ना रहा हो क्योंकि मैंने माइक में थोड़ी सेटिंग की है, लेकिन मेरे कान में तो सारा चीज़ आ रहा है ना, तो दैट्स द रीजन। तो प्लीज़ थोड़ा सा फोकस करना है, माफ़ करना। और हाँ, इस चैनल के वीडियोस अपने भाइयों के साथ, अपने दोस्तों के साथ हम्म, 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 शेयर जरूर करना। चलो आगे बढ़ते हैं, दोनों मिलके पढ़ो <laughs> मतलब दोस्त, चलो आगे बढ़ो। Okay, monsoon model and climate prediction.
इसके बारे में समझते हैं। आफ्टर द फमाइन, फमाइन मतलब क्या होता है बात करेंगे, of 1877 H F Blandford the founder of IMD, Indian Meteorological Department, इन्होंने कुछ तो इसके बाद क्या रहा था ये फमाइन के बाद। फमाइन मतलब होता है स्कारसिटी ऑफ फूड, मतलब खाना पीना का बहुत दिक्कत हो गया है, ठीक है। First made prediction taking snowfall in Himalayas as the parameter. तो जो हमारे वो पुराने भाई साहब थे ब्लैंडफोर्ड, इन्होंने एक प्रिडिक्शन किया किस चीज को देख करके, स्नोफॉल हिमालयाज में जो हो रहा था, तो हिमालयाज में होने वाले स्नोफॉल को देख करके इन्होंने कुछ वो किया, प्रिडिक्शन किया, कुछ ऐसा अंदाजा लगाया, ठीक है। और उसके बाद मतलब हम बता रहे हैं कि मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट कैसे कैसे इवॉल्व हुआ। उसके बाद देखो दूसरे क्या है, लेटर इन नाइनटीन थर्टी, नाइनटीन थर्टीज, तो नाइनटीन थर्टीज के समय में sir Gilbert Walker put forth hypothesis regarding the nature of the monsoon. इन्होंने कोई तो हाइपोथेसिस दी थी, कोई तो मॉडल दिया होगा जो मानसून का नेचर बताता है कि ऐसा होने से ऐसा मानसून आएगा, वैसा होने से वैसा मानसून आएगा, मानसून आएगा या नहीं आएगा। मानसून मतलब वर्षा ऋतु, <laughs> ठीक है। अच्छा, फिर ये भाई साहब है, देखो in 1990s with the initiative of doctor Vasant Rao Gowa, Govirkar, monsoon model based on 6 world wide parameter was developed. इन भाई साहब ने एक इनिशिएटिव लिया और इन्होंने एक ऐसा मानसून मॉडल बनाया जो 16 वर्ल्ड वाइड पैरामीटर्स को देखता था, खाली हिमालय के बर्फ को नहीं देख रहा है, 16 ऐसे 16 डिफरेंट पैरामीटर देख रहा होगा, टेम्परेचर, विंड, ऐसा बहुत सारे पैरामीटर्स हैं जिसमें 16 वर्ल्ड वाइड पैरामीटर्स है जिसको ये देखता था। और ये बहुत लंबे समय तक चला, 1992 2002। Currently new models are developed at IITM, Indian Institute of Technology. M क्या होगा सोच के देखो। खैर आईआईटीएम क्या होता है मैं बताता हूं आपको। Currently new models are developed, आजकल नया मॉडल डेवलप किया जा रहा है एट आईआईटीएम। आईआईटीएम होता है Indian Institute of Tropical Meteorology, ठीक है, tropical meteorology, institute of technology नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं अब। The main focus is on the development of radar system and satellite technology. तो मेन जो इनका फोकस है वो इस तरीके का रडार सिस्टम बनाने का है और सैटेलाइट टेक्नोलॉजी बनाने का है, जो कि बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगा इन मेट्रोलॉजी। आज का लेक्चर थोड़ा सा पेचीदा भी हो सकता है, थोड़ा डिस्टर्बिंग भी हो सकता है। देखो आज के लेक्चर में हमने मेट्रोलॉजी क्या होता है समझा, मेट्रोलॉजी का काम समझा, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के बारे में समझा और कुछ मानसून मॉडल के बारे में देखा, जिसमें पहले स्नोफॉल वाला था, फिर हमने देखा कि किसी ने तो एक अच्छा सा हाइपोथेसिस दिया, फिर हमने देखा कि सोलह पैरामीटर्स का यूज करके किसी ने बताया, और आजकल क्या हो रहा है आईआईटीएम में कुछ बनाया जा रहा है जो basically radar system and satellite technology से रिलेटेड है। यही आज के लेक्चर का समरी था। So thank you so much. But कुछ क्वेश्चंस भूल गया था मैं। अच्छा, सिस्मियोलॉजी इज द स्टडी ऑफ क्या होगा? साइक्लोन, रेनफॉल, सुनामी, अर्थक्वेक, बताओ जल्दी, चलो कमेंट्स में बताना तुमको। Current new models are developed at कहां पे बन रहा है बताओ बताओ, कमेंट कमेंट। अच्छा, head office of IMD is at कहां पे head office? Mumbai, Delhi, Pune, Nagpur. Famine is scarcity of water, scarcity of oxygen, scarcity of sunlight, scarcity of food, क्या है कमेंट में बताना है तुम्हें। Regional office of IMD is at dash, आपको ये भी बताना है। और इसके अलावा बस पांच ही क्वेश्चन है, तो मजे करो और इन सबका जवाब कमेंट में बता दो। चैनल वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा तुमने ऑलरेडी, तो वीडियो को लाइक कर देना और किसी को शेयर कर देना। कुछ तो करो मेरे लिए कि इस चैनल को मैं ग्रो कर सकूं। मुझे इस चैनल को लाइक मिलियंस में पहुंचाना है और फ्री एजुकेशन देना है। तुम्हारा भाई, अगर जो मेरी सोच है ना भाई, अगर वो सोच चल गई, भाई बहन जो भी हो आप देख रहे हो, ठीक है, तो अगर मेरी सोच चल गई ना तो मैं ना वो देखो बेसिकली वर्ड ही बोल देता हूँ, ठीक है, वो जो झूठा फ्री एजुकेशन होता है ना वो नहीं करूंगा मैं। फ्री तो फ्री, पैसा तो पैसा, झूठ मूठ का पैसा फ्री नहीं किया, हम फ्री में देना चाहता हूँ बाद में ये ले लो, वो वाला नहीं करूंगा कभी, ठीक है। सो जहां पे फ्री होगा वहां फ्री होगा, जहां पैसा होगा पैसा, एकदम क्लियरिटी के साथ, क्योंकि आजकल दुनिया में बहुत ये है। और हाँ, मैंने एक चीज़ देखा है, दाम बढ़ाने से इंसान बिक जाता है, सो बिकूंगा नहीं, ठीक है। जब मैं सोच लूंगा ना तो ऐसा नहीं करूंगा, इट्स अ प्रॉमिस, और ये प्रॉमिस मैंने खुद को करा है और आपको भी कर रहा हूँ। So thank you so much for watching this video. अगर आपने यहाँ तक देखा है तो बहुत बहुत शुक्रिया। पढ़ाई करो, मजे करो, ठीक है, और अगर शेयर कर सकते हो तो शेयर करो। खैर तुम शेयर करने के लिए नहीं आए हो, तुम सब्सक्राइब करने के लिए नहीं आए हो, तुम पढ़ने के लिए आए हो, तो अगर तुम्हें लगता है कि किसी की मदद हो सकती है तब तुम शेयर करना। Thank you so much, have a good day. अगला lecture as soon as possible डाल दूंगा, थोड़े प्रॉब्लम चलते हैं, मैं भी इंसान हूँ, लेकिन बहुत जल्द आ जाएगा। Thank you so much, take care, have a good day and मचाते रहो, हैप्पी लर्निंग।